पाठ दो, वर्ण विचार, फोनोलॉजी। बच्चों, आप जान गए हैं कि शब्दों का निर्माण ध्वनियों से होता है। ये ध्वनियाँ ही वर्ण कहलाती हैं। देखिए, पढ़िए और समझिए। चित्र के नीचे लिखे वाक्य में केवल चार शब्दों का प्रयोग हुआ है। ये शब्द अनेक वर्णों अथवा ध्वनियों के मिलने से बने हैं, जैसे ल जमा अ जमा ड़ जमा अ जमा क जमा ए लड़के। छह ध्वनियाँ। ख जमा ए जमा ल जमा अ खेल। चार ध्वनियाँ। र जमा अ जमा ह जमा ए रहे। चार ध्वनियाँ। ह जमा अ जमा अंग हैं। तीन ध्वनियाँ। ये वर्ण अथवा अक्षर भाषा की सबसे छोटी इकाई हैं। इनके और टुकड़े नहीं किए जा सकते। ध्वनि का वह रूप जिसके और टुकड़े न किए जा सके, वर्ण अथवा अक्षर कहलाता है। वर्णमाला। वर्णों के मिलने से वर्णमाला बनती है, जैसे अ, आ, च, छ, प, फ आदि। वर्णों के व्यवस्थित रूप को वर्णमाला कहते हैं। वर्णों के प्रकार। वर्ण दो प्रकार के होते हैं। पहला स्वर, दूसरा व्यंजन। स्वर, जिन वर्णों के उच्चारण में किसी अन्य वर्ण की सहायता न लेनी पड़े, उन्हें स्वर कहते हैं। स्वर वर्णों की कुल संख्या ग्यारह है, जैसे अ, आ, इ, ई, उ ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। अयोगवाह, अंग, अन तथा अह स्वर तथा व्यंजन के बीच की स्थिति वाले वर्ण हैं। इनका उच्चारण अ के बिना संभव नहीं होता, इसलिए इन्हें अयोगवाह कहते हैं। अनुस्वार अंग, इसका उच्चारण नाक से होता है, इसका चिन्ह अनुस्वार है। अनुनासिक अन, इसका उच्चारण नाक और मुँह दोनों से होता है, इसका चिन्ह अनुनासिक है, इसे चंद्र बिंदु भी कहते हैं। विसर्ग अह, इसका उच्चारण ह की तरह होता है, इसका चिन्ह विसर्ग है। मात्राएँ। अ के अतिरिक्त प्रत्येक स्वर वर्ण की अपनी मात्राएँ होती हैं, जो व्यंजनों के साथ मिलकर शब्दों के निर्माण में सहायता करती हैं। आइए स्वरों की मात्राओं को जानें तथा समझें।
स्वर, वर्ण और उनकी मात्राएँ। स्वर, मात्राएँ, मात्रा के साथ शब्द। अ, कोई मात्रा नहीं, क, कम। आ आ की मात्रा, का, काम। ई ई की मात्रा, की, किताब। ई ई की मात्रा, की, कीमत। उ उ की मात्रा, कु, कुसुम। ऊ ऊ की मात्रा, कु, कूल। री री की मात्रा, क्री, कृपा। ए ए की मात्रा, के, केवल। ऐ ऐ की मात्रा, कै, कैलाश। ओ ओ की मात्रा, को, कोमल। औ औ की मात्रा, कौ, कौआ। अ की कोई मात्रा नहीं होती, परंतु यह सभी व्यंजन वर्णों में मिला रहता है। अ के बिना हम व्यंजन वर्णों को हलंत चिन्ह लगाकर क, ख, च, प लिख तो सकते हैं, लेकिन उच्चारण नहीं कर सकते। व्यंजन। जिन वर्णों को बोलने के लिए स्वरों की आवश्यकता होती है, उन्हें व्यंजन कहते हैं। व्यंजनों की संख्या तैतीस है। दो अतिरिक्त व्यंजन तथा चार संयुक्त व्यंजन भी होते हैं, जैसे क, ख, ग, घ, अंग, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, ड़, अढ़, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श श, स, ह, श, त्र, ज्ञ, श्र। अतिरिक्त व्यंजन। ड़ और अढ़, ड और ढ के ही विकसित रूप हैं, लेकिन इनके उच्चारण में भिन्नता होती है। ड़, अढ़ को अतिरिक्त व्यंजन कहते हैं। संयुक्त व्यंजन। दो भिन्न व्यंजनों से मिलकर बने व्यंजन को संयुक्त व्यंजन कहते हैं। हिंदी वर्णमाला में संयुक्त व्यंजन चार होते हैं, श, त्र, ज्ञ, श्र। क जमा श बराबर क्ष, क्षत्रिय, क्षमा, क्षय, रक्षा, कक्षा। त जमा र बराबर त्र, त्रिशूल, पत्र, मित्र, त्रय, छात्र। ज जमा इय बराबर ज्ञ, ज्ञान, ज्ञानी, विज्ञ, विज्ञान। श जमा र बराबर श्र, श्रमिक, श्रम, श्रवण, श्रोता, श्रेय।
द्वित्व व्यंजन। जब एक व्यंजन ध्वनि अपने ही जैसी अन्य व्यंजन ध्वनि से मिलकर एक हो जाती है तो उसे द्वित्व व्यंजन कहते हैं। जैसे सच्चा, सत्तू, बच्चा, उल्लू, लट्टू, बिल्ली, मिट्टी आदि। र वर्ण का प्रयोग। हिंदी में र वर्ण का प्रयोग व्यंजनों के साथ कई प्रकार से किया जाता है, जैसे स्वर रहित र सदैव अपने से आगे वाले पूरे वर्ण के ऊपर रेफ के रूप में लगता है तथा उससे पहले बोला जाता है, जैसे म जमा र जमा म मर्म, श जमा र जमा म शर्म, ह जमा र जमा श हर्ष। जब र से पूर्व स्वर रहित व्यंजन क, फ या द आता है तो र उसके नीचे पदेन रूप में जोड़ दिया जाता है, जैसे क जमा र क्र क्रम, फ जमा र फ्र फ्रॉक, द जमा र द्र द्रव। ट और ड के साथ र इस प्रकार से प्रयोग होता है, जैसे ट जमा र ट्र ट्रक ट्रेन, ड जमा र ड्र ड्रम ड्रेस। वर्ण विच्छेद। वर्णों को अलग अलग लिखने की क्रिया को वर्ण विच्छेद कहते हैं, जैसे राम र जमा आ जमा म जमा अ,